आप देख रहे हैं Alpha Defense. Alpha Defense Hindi में आपका स्वागत है। आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं Social Media पर, Facebook, Twitter, Instagram और इंग्लिश व्यूअर्स हमें ज्वाइन कर सकते हैं Alpha Defense इंग्लिश पर। आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो।
आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Su57 के बारे में और समझने की कोशिश करेंगे क्या भारत Su57 खरीदेगा। शुरुआत में रशिया और भारत मिलकर एक फिफ्थ जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट बनाने वाले थे और इस फाइटर जेट प्रोग्राम को कहा जाता था FGFA। ये FGFA programme Su57 जो तब पाकफा T50 था, इसके ऊपर बेस था, लेकिन बाद में भारत ने इस जॉइंट डेवलपमेंट प्रोग्राम से खुद को बाहर कर लिया। जब से भारत इस फाइटर जेट प्रोग्राम से बाहर आया है, उसके बाद से ये डिबेट सेटल नहीं हुआ है। एक ग्रुप का मानना है कि भारत को इस फाइटर जेट प्रोग्राम में वापस जाना चाहिए और दूसरा ग्रुप चाहता है कि भारत इस प्रोग्राम से दूर ही रहे तो अच्छा है। जिन लोगों का मानना है कि इंडिया को इस प्रोजेक्ट में वापस जाना चाहिए, उनकी आर्ग्यूमेंट है कि Su57 एक फिफ्थ जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट है और कोई भी देश भारत को एक फिफ्थ जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट नहीं बेचेगा। ऐसे में रशिया का Su57 भारत के लिए एक काफ़ी अच्छा ऑप्शन है और बीच में कुछ न्यूज़ आई थी जिसके तहत रशिया अपने Su57 को आने वाले समय में सिक्स जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट के लेवल तक लेके जाने वाला है। हालांकि जिन लोगों का मानना है कि भारत को Su57 नहीं खरीदना चाहिए, उन लोगों की आर्ग्यूमेंट है भारत अपने खुद के fifth generation fighter aircraft programme पर काम कर रहा है और भारत को सारे फंड्स और फोकस AMCA पर ही रखने चाहिए। AMCA की सबसे बड़ी परेशानी है इसका पावर प्लांट। इस फाइटर जेट के प्रोटोटाइप अमेरिकन जनरल इलेक्ट्रिक के F414 पे बेस्ड होंगे। वहीं इस फाइटर जेट का production variant GTRE Kaveri K10 पर बेस्ड होगा। GTRE Kaveri K10 को लेकर तस्वीर अभी साफ नहीं है और इस बात की कोई गारंटी नहीं दी जा सकती कि AMCA के प्रोडक्शन में जाने से पहले ये जेट इंजन बनके तैयार हो जाएगा। हालांकि इस बात के पूरे चांसेस हैं कि ये इंजन AMCA के प्रोडक्शन में जाने से पहले बनके तैयार हो जाएगा, लेकिन अगर यह इंजन बनके तैयार नहीं होता है तो भारत के सारे इंडिजिनस प्रोग्राम अमेरिकन इंजन्स पे बेस्ड होंगे। इस बात में कोई दो राय नहीं है कि अमेरिका अभी भारत का काफ़ी अच्छा दोस्त है, लेकिन किसी भी एक कंट्री के ऊपर इतनी डिपेंडेंसी सही नहीं है और इसलिए इंडियन एयरफोर्स को बैकअप प्लान रेडी रखने पड़ेंगे। वहीं दूसरी ओर अगर इंडिया Su57 खरीदता है तो Su57 Su-30 MKI के रोल में आएंगे। फिलहाल भारतीय वायुसेना के पास 15 स्क्वाड्रन में Su57 है और इनका टोटल नंबर 272 के आसपास है। ये फाइटर जेट एक एयर डोमिनेंस फाइटर जेट है और आज की तारीख में भारतीय वायुसेना के पास एयर डोमिनेंस फाइटर जेट प्रचुर मात्रा में अवेलेबल हैं। भारतीय वायुसेना की सबसे बड़ी परेशानी है मीडियम कैटेगरी के अटैक फाइटर जेट और इस रोल में इस समय भारतीय वायुसेना के पास केवल मिराज 2000 है।
आने वाले समय में 36 रफाल भारतीय वायुसेना के बेड़े में शामिल होंगे और ये फाइटर जेट मिराज 2000 को कॉम्प्लीमेंट करेंगे। हालांकि भारतीय वायुसेना अपने Su-30 MKI fleet को भी ग्राउंड अटैक रोल के लिए मॉडिफाई करना चाहती है और इस एयर डोमिनेंस फाइटर को मल्टी रोल बनाने की कोशिश जारी है। वहीं दूसरी ओर Su57 एक स्टेल्थ फाइटर जेट है और एक stealth fighter jet attack role काफ़ी अच्छे से कर सकता है। हालांकि अभी Su57 की ग्राउंड अटैक कैपेबिलिटी डेमोन्स्ट्रेट नहीं हुई है और जैसा कि आमतौर पर रशियन एयरक्राफ्ट्स के साथ होता है कि इनको एयर डोमिनेंस के लिए बनाया जाता है और इनकी एयर टू ग्राउंड कैपेबिलिटी उतनी ज़्यादा खास नहीं होती। हालांकि अगर ये फाइटर जेट अभी सेलेक्ट किया जाता है तो नासिक असेंबली लाइन, जो कि Su-30 के ऑर्डर कंप्लीट होने के बाद में आइडल हो जाएगी, उस लाइन को यूज़ करके इन फाइटर जेट्स को जल्दी बनाया जा सकता है। Su57 को जिस तरीके से बनाया गया है उससे ये समझ में आता है कि ये फाइटर जेट स्टेल्थ नहीं, स्टेल्थ किलर के तौर पे बनाया गया है। Su57 का सबसे इंपॉर्टेंट हिस्सा है इसका रेडार सिस्टम। इस फाइटर जेट में N036 बेल्किया रेडार सिस्टम का प्रयोग किया जाता है। इस रेडार सिस्टम में एक मेन रेडार है जो कि नोज में होता है। इस नोज रेडार में 1500 से भी ज्यादा टीआर मॉड्यूल्स हैं। इसके अलावा इस फाइटर जेट के चीक्स के पास में दो साइड लुकिंग रेडार्स हैं और इन साइड लुकिंग रेडार्स में 350 से भी ज्यादा टीआर मॉड्यूल्स हैं। इस फाइटर जेट के विंग्स पर दोनों तरफ एल बैंड ट्रांसीवर लगा हुआ है, यानी कि ये एक एल बैंड रेडार है और दोनों ही एक्स बैंड और एल बैंड रेडार से आ रही इंफॉर्मेशन को N06 USB computer को भेज दिया जाता है, जहां पे इस सिग्नल को प्रोसेस करके इंफॉर्मेशन गैदर की जाती है। क्योंकि इस फाइटर जेट में एल बैंड रेडार भी लगा हुआ है, इसलिए इस फाइटर जेट के लिए स्टेल्थ फाइटर जेट्स को डिटेक्ट करना काफ़ी ज़्यादा आसान हो जाता है और इसीलिए इस फाइटर जेट को एक स्टेल्थ किलर के तौर पर देखा जा सकता है। अगर नज़र डाली जाए भारतीय वायुसेना की फ्लीट पर, तो आज की तारीख में भारतीय वायुसेना की रीढ़ की हड्डी है Su-30 MKI की फ्लीट। भारतीय वायुसेना के पास तकरीबन दो सौ बहत्तर Su-30 MKI हैं। Su-30 MKI के साथ साथ भारतीय वायुसेना के पास 50 के आसपास मिराज 2000 है। ये फाइटर जेट भारतीय वायुसेना की तीन स्क्वाड्रन्स में शामिल है और बहुत लोगों का मानना है कि ये फाइटर जेट भारतीय वायुसेना का फेवरेट फाइटर जेट है। मिग 29 यूपीजी भारतीय वायुसेना का मल्टी रोल फाइटर जेट है। पहले ये फाइटर जेट एक एयर डोमिनेंस फाइटर जेट हुआ करता था, लेकिन यूपीजी अपग्रेड के बाद में ये फाइटर जेट मल्टी रोल हो गया है और आने वाले समय में भारतीय वायुसेना रशिया से 21 पुराने मिग 29 लेने वाली है। देश में निर्मित लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट तेजस भारतीय वायुसेना के बेड़े में शामिल होना शुरू हो चुका है। आज की तारीख में भारतीय वायुसेना एक स्क्वाड्रन में तेजस को उड़ाती है और इस साल के अंत तक दूसरी स्क्वाड्रन भारतीय वायुसेना के बेड़े में शामिल होना शुरू हो जाएगी। डायरिन 3 अपग्रेड के बाद में जैगवार काफ़ी ज़्यादा डेडली हो चुके हैं।
आज की तारीख में भारतीय वायुसेना के पास 100 से भी ज़्यादा जैगवार फाइटर जेट मौजूद हैं। हालांकि जैगवार फाइटर जेट के इंजन को लेकर परेशानी है, लेकिन फिर भी ये फाइटर जेट भारतीय वायुसेना को सर्विस दे रहा है। भारतीय वायुसेना के बेड़े में करीब 10 स्क्वाड्रन में मिग 21 मौजूद हैं और आने वाले समय में ये फाइटर जेट रिटायर कर दिया जाएगा और इसकी जगह लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट तेजस को शामिल कर लिया जाएगा। फ्रांस के साथ हुई 36 रफाल के डील के बाद में इस साल से भारतीय वायुसेना को रफाल फाइटर जेट मिलना शुरू हो जाएंगे और 36 का नंबर 3 से साढ़े तीन साल के बीच में कंप्लीट कर लिया जाएगा। अगर भारतीय वायुसेना के बेड़े पर ध्यान से नजर डाली जाए तो ये बात समझ में आती है कि भारतीय वायुसेना के बेड़े में सात अलग-अलग तरीके के फाइटर जेट हैं, यानी सात अलग-अलग तरीके की लॉजिस्टिक्स, स्पेयर सप्लाई और ट्रेनिंग प्रोसीजर्स। हालांकि साल 2025 तक भारतीय वायुसेना की मिग 21 की फ्लीट पूरी तरीके से रिटायर कर दी जाएगी और इनकी जगह शामिल होंगे लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट तेजस। साल 2030 आते आते मिराज 2000 और मिग 29 दोनों रिटायर कर दिए जाएंगे। हालांकि जिस तरीके से इन दोनों फाइटर जेट्स के ऊपर अपग्रेड किए गए हैं, इसीलिए ये देखना दिलचस्प होगा कि क्या 2030 तक ये फाइटर जेट रिटायर होंगे या इनको एक और लाइफ एक्सटेंशन मिलेगा। हालांकि जैगवार की फ्लीट 2032 तक पूरी तरीके से रिटायर कर दी जाएगी और इनके रिटायरमेंट के बाद में भारतीय वायुसेना के पास पांच अलग-अलग तरीके के एयरक्राफ्ट बचेंगे। जी हाँ, पांच, क्योंकि लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट तेजस तीन अलग-अलग वेरिएंट में आएगा, Tejas mark one, mark one A और मार्क टू। ऐसे में Su57 को अगर भारतीय वायुसेना के बेड़े में शामिल किया जाता है तो टाइप ऑफ एयरक्राफ्ट पांच से छह हो जाएंगे, यानी एक तरीके की और लॉजिस्टिक्स, जिसके चलते भारतीय वायुसेना की ऑपरेशंस कॉस्ट और ऊपर जाएगी। अब बात करते हैं Su57 के सिक्स जनरेशन फाइटर जेट होने के दावे के बारे में। ये fifth generation, 5.5 generation, six generation, six plus plus generation केवल मार्केटिंग टर्म्स हैं। अगर बात की जाए एक typical fifth generation fighter jet की, तो ये फाइटर जेट एक स्टेल्थ फाइटर जेट होता है जो अपने हथियार इंटरनल वेपन्स बे में लेकर चलता है, जिससे इसका रेडार सिग्नेचर बहुत ज़्यादा कम हो जाता है। इसके अलावा इस फाइटर जेट की जो भी खूबियां थीं उनको फोर्थ जनरेशन फाइटर जेट में लाकर उनको 4.5 जनरेशन फाइटर जेट पहले ही बनाया जा चुका है। जब बात आती है सिक्स जनरेशन फाइटर जेट की, तो इन फाइटर जेट में basic fifth generation fighter jet की सारी खूबियां मौजूद होंगी और उसके अलावा इस फाइटर जेट में कुछ नई चीजों को ऐड किया जाएगा, जिसके वजह से ये फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट से सिक्स जनरेशन फाइटर जेट हो जाएगा। ये सारी खूबियां किसी भी फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट में ऐड की जा सकती हैं।
जैसे कि विंगमैन ड्रोन्स। ये विंगमैन ड्रोन स्टेल्थ यूसीएवीज भी हो सकते हैं और इन विंगमैन ड्रोन्स को इन फाइटर जेट से कंट्रोल किया जा सकेगा। विंगमैन के अलावा ये फाइटर जेट ड्रोन स्वार्म भी कैरी कर सकते हैं, यानी कि छोटे-छोटे बहुत सारे ड्रोन्स। इनके अलावा तीन और खूबियां होंगी जो इन सिक्स जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट को फिफ्थ जनरेशन से अलग बनाएंगी, जैसे कि ये फाइटर जेट अनमैन्ड तरीके से उड़ सकेंगे, यानी कि बिना पायलट के। इन फाइटर जेट्स में डायरेक्टेड एनर्जी वेपन्स का प्रयोग किया जाएगा और साथ ही ये फाइटर जेट आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से लैस होंगे, जिससे पायलट का काम काफी आसान हो जाएगा। अगर भारतीय वायुसेना की फ्यूचर फ्लीट के ऊपर नजर डाली जाए तो भारतीय वायुसेना की फ्यूचर फ्लीट में लाइट कैटेगरी में होगा लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट तेजस, जिसको कॉम्प्लीमेंट करेगा medium weight fighter. Medium category में भारतीय वायुसेना के बेड़े में होगा एडवांस मीडियम कॉम्बैट एयरक्राफ्ट, जो देश में निर्मित फिफ्थ जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट होगा। इस फाइटर जेट के अलावा भारतीय वायुसेना के पास रफाल होंगे। रफाल का नंबर डिपेंड करता है एमएमआरसीए डील के ऊपर। हैवी कैटेगरी में भारतीय वायुसेना के पास Su-30 MKI होंगे और ये Su-30 MKI super Sukhoi standards में अपग्रेड किए जा चुके होंगे। और जब Su-30 MKI भारतीय वायुसेना से रिटायर किए जाएंगे तब एक हैवी कैटेगरी का फ्यूचरिस्टिक फाइटर जेट भारतीय वायुसेना के बेड़े में शामिल किया जाएगा। इस विंडो में Su57 बिल्कुल सही फिट बैठता है। हालांकि लॉजिकल क्वेश्चन ये होगा कि अगर Bharat advance medium combat aircraft बना चुका होगा तो भारतीय कंपनीज के लिए खुद का एक हैवी कैटेगरी फाइटर जेट बनाना कोई ज्यादा मुश्किल काम नहीं होगा। घूम फिर के ये सारी बातें वहीं आ जाती हैं। Su57 एक अच्छा एयरक्राफ्ट है, लेकिन भारतीय बेड़े में अभी इसकी जरूरत नहीं है। वहीं दूसरी ओर भारत जितने भी प्रोजेक्ट्स पर काम कर रहा है उन सभी प्रोजेक्ट्स के पावर प्लांट अमेरिकन होने वाले हैं। चाहे अभी के लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट तेजस की बात की जाए या फिर बात की जाए मीडियम वेट फाइटर की, twin engine deck based fighter jet की, या चाहे भारत के सबसे ambitious project advance medium combat aircraft की। जब तक भारत कावेरी इंजन को फिक्स नहीं कर लेता तब तक देसी प्रोजेक्ट इतने ज़्यादा रिलायबल नहीं होंगे। हालांकि MMRCA 2 में अगर रफाल सेलेक्ट होता है तो इससे ज़्यादा ऑफसेट आएगा और इस ऑफसेट का प्रयोग करके कावेरी इंजन को रिवाइव किया जा सकेगा। एक दूसरा ऑप्शन होगा सुखोई 30 MKI की फ्लीट। आने वाले समय में भारतीय वायुसेना को सुखोई 30 MKI की फ्लीट में नए इंजन लगाने पड़ेंगे और आज की तारीख में भारतीय वायुसेना के पास दो सौ बहत्तर Su-30 MKI हैं, यानी कि कम से कम 600 इंजन की रिक्वायरमेंट होगी। और इतनी बड़ी रिक्वायरमेंट के लिए अगर रशिया के साथ नेगोशिएट करना पड़े तो आइटम 30 इंजन की ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी नेगोशिएट की जा सकती है। हालांकि ये engine advance medium combat aircraft AMCA और लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट तेजस में तो प्रयोग नहीं किया जा सकेगा, लेकिन इस इंजन के ऊपर एक नया फाइटर प्रोग्राम बनाना बहुत ज़्यादा मुश्किल भी नहीं होगा। वैसे भारत की प्रायोरिटी कावेरी इंजन होना चाहिए, लेकिन अगर ये इंजन रिवाइव ना हो पाए तो इसके लिए भारतीय वायुसेना के पास एक बैकअप प्लान होना चाहिए और ये बैकअप प्लान Su57 ही दिखाई देता है।
आपको क्या लगता है, बताइए हमें कमेंट सेक्शन में। आगे आप कौन सा वीडियो देखना चाहते हैं, बताइए हमें कमेंट सेक्शन में। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसको अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें, और अगर नहीं पसंद आया तो बताइए हमें कमेंट सेक्शन में आखिर क्यों। देखते रहिए Alpha Defense. धन्यवाद, जय हिंद।